हेलो गाइस, इट्स प्रकाश और आप देख रहे हैं learnexplus चैनल। आज हम CTET के प्रिपरेशन में Maths Pedagogy chapter 8 diagnostic and remedial teaching के कुछ IMPORTANT QUESTION जो ऑलरेडी एग्जाम में पूछे गए थे उस पर डिस्कशन करेंगे। चलिए फिर शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, दिए गए रैखिक समीकरण 1, 2 एंड 3 में से एक विद्यार्थी 3 को बीजीय रूप में हल नहीं कर पाया, शिक्षार्थी जिसे समझ नहीं पाया वह कठिनाई क्षेत्र यह हो सकता है। पहले क्वेश्चन पर डिस्कशन कर लेते हैं। क्वेश्चन में यहाँ फोर एक्स और सिक्स वाई लिखा हुआ है, इस साइड में सेकंड इक्वेशन में है टू एक्स और सिक्स वाई, दोनों में six y six y common है तो कैंसिल करना इजी है। सेकंड क्वेश्चन हम देख लेते हैं, फाइव एक्स है, इसमें नाइन एक्स है, इसमें four y four y four y four y दोनों में सेम है, कैंसिल करना इजी था। क्वेश्चन थर्ड में देखते हैं, six x four x two y three y, number कोई भी मैच नहीं कर रहा तो इसमें थोड़ा प्रॉब्लम क्रिएट हो सकता है। चलिए ऑप्शन की तरफ देख लेते हैं। तो मेरा ऑप्शन थ्री में दिया हुआ है, थ्री में दिए गए दोनों समीकरण उचित संख्याओं से गुणन करने पर परिवर्तित किया जा सकते हैं, तो यही बच्चे को समझ में नहीं आया इसलिए क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पाया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गणित पढ़ाने के एक उपागम रूप में समस्या समाधान के बारे में चर्चा करते हुए शिक्षकों ने चार विचार बताए। निम्नलिखित में से कौन सा विचार इस उपागम के वास्तविक अर्थ को उचित सिद्ध नहीं करता है? मैंने पूछा है नहीं। ऑप्शन मेरा थर्ड हो जाएगा, मेरे विचार से समस्या समाधान और गणितीय तर्कना में कोई सह संबंध नहीं है, नहीं बताया जा रहा है, इसलिए मेरा आंसर यही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिन विद्यार्थियों को ज्यामितीय शब्दावली और उनके अर्थ समझने में कठिनाई होती है उनकी सहायता करने के लिए शिक्षक को, मेरे पास ऑप्शन फोर हो जाएगा, अधिक से अधिक गतिविधियों का प्रयोग करना चाहिए, जैसे वर्ग पहेली, क्रॉस पजल्स की बात करें, जिग जैग पहेली की बात आदि का हल करना। इस तरह से सोल्यूशन ज्यादा करेंगे तो बच्चे के अंदर ऑटोमेटिक सॉल्व करने का स्किल डेवलप हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अंकुर को परीक्षा में रैखिक समीकरणों पर आधारित शब्दों में दी गई समस्या में शून्य अंक मिलता है। शिक्षक जानता है कि वह रैखिक समीकरणों को सही तरीके से हल कर सकता है, मतलब इक्वेशन को हल कर सकता है, फिर भी उसको नंबर जीरो आ रहा है, तो उसके में रीजन क्या हो सकता है कि वो समझ ही नहीं पाया क्वेश्चन को भाषा में। देखते हैं फर्स्ट ऑप्शन है, अंकुर को प्रश्न की भाषा समझने में कठिनाई होती है लेकिन उसके पास समीकरणों को कोई हल करने का, समीकरणों को हल करने का कौशल है, तो मेरे पास ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाइथागोरस प्रमेय पर आधारित प्रश्न को हल करते समय शिक्षक निम्नलिखित, इसमें त्रिभुज एबीसी की बात की जा रही है, त्रिभुज एबीसी यहाँ फर्स्ट में बनाया गया। सेकेंड है, राजन यह तर्क करता है कि त्रिभुज एबीसी सही तरीके से नहीं बनाया गया है, इसे बनाने का सही तरीका ये है। इसका मतलब ये तो दोनों सही है, बट बच्चे को पता नहीं है कि उसको और अलग तरीके से ही बनाया जा सकता है, इसलिए इसमें राजन की क्या प्रॉब्लम है कि उसमें विश्लेषणात्मक क्षमता नहीं हो, विश्लेषण नहीं कर पाया कि दोनों सेम है कि अलग अलग। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक वर्ग किस प्रकार एक समानांतर चतुर्भुज है, स्पष्ट कीजिए। विद्यार्थी को उपयुक्त प्रश्न का उत्तर लिखने के लिए कहा गया। शिक्षक का उद्देश्य है फर्स्ट ऑप्शन है विद्यार्थियों को मुक्त अंत वाले प्रश्न से परिचित करना, सेकेंड है विद्यार्थियों के लेखन कौशल को सुधारना, थर्ड ऑप्शन है विद्यार्थियों को चिंतन चिंतन और मनन कौशल देना। मेरे पास ऑप्शन हो जाएगा थ्री। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक शिक्षक नी, नीचे दिए गए संकल्पना मानचित्र को पूरा करने के लिए अपने विद्यार्थी से कहता है। यहाँ पर ऑलरेडी लिखा हुआ है, त्रिभुज को यहाँ बताया गया कोण के आधार पर तीन बटा गया है, भुजाओं के आधार पर बटा गया है, विशेषता है सभी कोणों का योगफल दो भुजाओं का योगफल से बड़ा, ये ऑलरेडी अगर टेबल को देखेंगे तो हम तो लगभग कुछ आइडिया लग जाएगा ट्रायंगल के बारे में। इसमें चलिए नेक्स्ट, इसके बाद ऑप्शन पढ़ लेते हैं। तो मेरा ऑप्शन सेकंड हो जाएगा, शिक्षार्थियों की स्थानीय योग्यता को संवर्धित करने के लिए ताकि वे इकाई को संपूर्णता से देख सके, एक ही साथ सारे चीज यहाँ समझ में आए, इसलिए ग्राफ को बनाया गया था। मेरे पास ऑप्शन हो जाएगा बी। कक्षा सेवन के शिक्षक कक्षा में निम्नलिखित समस्या पर चर्चा करना चाहते हैं। एक वर्ग को चार सर्वांगसम आयतों में विभाजित किया जाता है, प्रत्येक आयत का परिमाप है चालीस इकाई। दिए गए वर्ग का परिमाप क्या है? इस समस्या को हल करने के लिए आवश्यक मुख्य गणितीय संकल्पना है। ऑप्शन फर्स्ट में है वर्ग और आयत का क्षेत्रफल, इसकी जानकारी जरूरी है। वर्ग और आयत का परिमाप ये भी जरूरी है। वर्ग और आयत की परिभाषा जब तक डिटेल में नहीं जानेंगे तब तक हम क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पाएंगे, इसलिए मेरे पास ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा। सेकेंड नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मुक्त अंत वाले प्रश्न की पहचान करना। मुक्त फ्री होना चाहिए, मतलब फ्रीली कोई भी आंसर उसमें से आगे पीछे सिलेक्ट कर सकते हैं। तो मेरे पास ऑप्शन फोर में दिया हुआ है, कोई पांच संख्या लिखिए जिनका घन 64 से अधिक हो, तो मेरे पास ऑप्शन यही फोर हो जाएगा। कोई पांच संख्या लिखिए जिनका घन 64 से अधिक है, तो हम अपना से फोर लिख सकते हैं, फाइव लिख सकते हैं, एट लिख सकते हैं, नाइन, कोई भी नंबर लिख सकते हैं, ये फ्री है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कक्षा सेवन का एक बच्चा इस प्रकार आयत को परिभाषित करता है कि आयत चतुर्भुज है जिससे विपरीत पृष्ठ या फलक समानांतर और समान है। परिभाषा यह बताती है कि बच्चा कुछ विशेषताएं जानता है लेकिन परिभाषा को पूरा करने के लिए कुछ महत्वपूर्ण बातें छोड़ देता है। मेरे पास ऑप्शन यहीं पर हो जाएगा फोर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि शिक्षिका ने कक्षा में नीचे दिए गए विषय पर वाद विवाद का आयोजन किया, शून्य अत्यंत सार्थक अंक है, उसने प्रत्येक बच्चे को उक्त विषय पर अपने विचार व्यक्त करने के लिए प्रोत्साहित किया। शिक्षिका मेरे पास ऑप्शन थर्ड में दिया हुआ अपनी कक्षा को अधिक अभिव्यक्त अभिव्यक्तशील और विचारशील बना रही है। मेरे पास ऑप्शन हो जाएगा सी। क्वेश्चन है विषय चार घातांकी का उपयोग छोटी संख्याओं को मानक रूप में व्यक्त करने में करना के अंतर्गत नीचे दिए गए तथ्यों का उल्लेख किया गया। प्रकाश की चाल इसमें दिखा हुआ ऑलरेडी कुछ नंबर है। माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई गिवन है, इसमें कंप्यूटर चिप लगाते समय तार का व्यास में इसका गिवन है, पादप कोशिका का साइज हमारे पास गिवन है। उपयुक्त उदाहरणों का उपयोग प्रत्येक उल्लेखित संख्या को मानक रूप में व्यक्त करने के लिए किया गया। ऐसे उदाहरणों का उपयोग ऑप्शन फोर में है अंतर विषय उपागम को प्रतिबिंब प्रतिबिंबित करता है। मेरे पास ऑप्शन हो जाएगा फोर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनिल सभी प्रश्नों के मौखिक उत्तर तो दे देता है, परंतु जब समस्या को हल लिखता है तो गलतियां करता है। उसके लेखन में गलतियों को हटाने हेतु निम्नलिखित में से कौन सी उपचारात्मक विधि सर्वश्रेष्ठ है? तो मेरे पास ऑप्शन सी देखेंगे, उसे ऐसे कार्य प्रपत्र देकर रिक्त स्थान भरने को कहना चाहिए जिससे आंशिक रूप से समस्या हल की हुई हो, क्योंकि वो लैंग्वेज ही नहीं समझ पाया तो ऐसा लैंग्वेज उसके अकॉर्डिंग कुछ सिंपल करके देना पड़ेगा। तो मेरे पास ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एक शिक्षिका शिक्षार्थियों से पत्तियों को एकत्र करने और सममिति पैटर्न की पहचान करने के लिए कहती है, यह कार्य शिक्षिका के डैश प्रयास को दर्शाता है। फर्स्ट ऑप्शन है वास्तविक जीवन को गणितीय अवधारणाओं के साथ जोड़ने संबंधित, क्योंकि ऑलरेडी वो प्रैक्टिकल ओरिएंटेड कुछ काम करवा रही है तो वो रियल लाइफ से उसको कनेक्ट कर रही है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक शिक्षार्थी शिक्षार्थी सॉरी नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक शिक्षार्थी किसी विशेष आधार पर छांटने में पैंटों को पहचानने में, संख्या और आकृति को नई परिस्थिति में जानना, समय बताना, मापन में परेशानी दर्शाता है, उसको निम्न में से किस समस्या के साथ डिस्कैलकुलिया हो सकता है? तो दृश्य देखने में ही प्रॉब्लम है तो मेरे पास दृश्य स्थानिक कौशल हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उच्च प्राथमिक स्तर पर आंकड़ों के प्रबंधन का केंद्र होता है, उच्च प्राथमिक, ठीक है ना। तो मेरे पास ऑप्शन सी हो जाएगा, आंकड़ों का संग्रह, संगठन और प्रस्तुति तीनों, ठीक है। क्वेश्चन है, ज्यामिति में उपपत्ति लिखना संकेत करता है कथन में तर्क या औचित्य का, मेरे पास ऑप्शन फर्स्ट ही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिद्ध कीजिए कि ऐसी कोई भी परिमेय संख्या नहीं है जिसका वर्ग दो है, इस प्रकार की उपपत्ति है। मेरे पास ऑप्शन सेकेंड हो जाएगा, प्रत्युदाहरण द्वारा उपपत्ति, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न कथन पर विचार कीजिए, यदि एक चतुर्भुज के विकर्ण एक दूसरे को परस्पर समद्विभाजित करते हैं तो चतुर्भुज एक समांतर चतुर्भुज होगा, यह कथन है थ्योरम है, प्रमेय हो जाएगा, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा क्रियाकलाप आंकड़ों के प्रस्तुतिकरण और आंकड़ों के निरूपण के लिए उपयुक्त नहीं है, ठीक है ना। प्रस्तुति प्रस्तुतिकरण और निरूपण के लिए तो मेरे पास ऑप्शन सेकंड हो जाएगा वाद विवाद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथन पर विचार कीजिए, प्रत्येक विषम प्रकृत संख्या एक अभाज्य संख्या है, उपपत्ति की निम्नलिखित विधियों में से किसका प्रयोग उपयुक्त कथन के प्रमाण खंड खंडन हेतु किया जा सकता है? तो मेरे पास हो जाएगा सेकेंड ऑप्शन खंडन विधि, ठीक है ना, उसको क्रॉस चेक करके बनाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आपकी कक्षा में कुछ विद्यार्थी लगातार गणित की परीक्षाओं और परीक्षणों के अन्य प्रदर्शन नहीं कर पा रहे हैं, एक शिक्षक के रूप में आप क्या करना चाहिए हमें? तो फर्स्ट ऑप्शन है अभ्यास के लिए अधिक टेस्ट करना चाहिए, तो ऑप्शन तो ये नहीं होना चाहिए। सेकेंड है अच्छा न करने के परिणाम को समझाएंगे, इसको छोड़ देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कारणों का निदान करेंगे और उप, उपचारी कदम उठाएंगे। मेन है जो बच्चे के साथ प्रॉब्लम है उसको सोल्यूशन करेंगे, उसके लिए हम जो इंपॉर्टेंट काम करेंगे, ठीक है ना। मेरे पास ऑप्शन थर्ड हो जाएगा। If you like the video then like, subscribe and share for the further videos.